विद्याबलन इन दिनो भूल भूलयात्री को लेकर चर्चे में है इसके अलावाब खबर है कि विद्याबलन के नाम पर फरजी इमेल, इंस्टाग्राम और वाटसप अकाउंट बनाने का मामला सामने आया है ऐसे में विद्याबलन के फरजी अकाउंट से ठगी ने इंडस्ट्री में काम दिलाने के जूटे वादे के साथ लोगों से संपर्क किया और इसी बहाने वो लोगों से पैसे मांग रहा है अभिनेत्री ने दावा किया है कि उन्हें इस बात का पता तब चला जब डिजाइनर प्रणई ने उन्हें वाटसप पर उनका एक मैसेज मिलने की बात की जिसमें ये कहा गया कि वो विद्या है मामले का पता चलने के बाद विद्या ने खार पुली स्टेशन में ठग्यों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है फिलाल इस मामले में आगे की जाज जारी है इस तरह विद्यावालन ने ठग्य के खिलाफ एक्शन ली है वैसे इस तरह के ठगी के मामले के लिए आप क्या कहेंगे आपकी रह में जरू लिखेगा हमारे कमेंट सेक्शन में अल्सो प्लीज दो सब्सक्राइब आ चैनल नेशन नाओ मुंबई से वेज़िता प्रता आपनेशन नाओ